असलाम नेकों वीवर्स आज हम के लिए रमजानी स्पेशल चिकन इस्टिक रेसिपी लेकर आएं च्योंकि बहुत ही आसना खाने में बहुत ही मज़ेदा वीडियो स्टाट पर नस पहले मेरे चानल को नुब्सकार पर देजे बैले पंदबादी चे थाके मेरे डिवीटी सब मुझे है चेकन इस्टिक बनाने के लिए predictable एख वन टेबल इस्पोन ग्रीन चील शूस नटेबल इस्पोन स्थ चिकन इस्पोन फी रिच पॉन अउड़ा 20 चिर ली पौडर हैंबən टीस्पोन नमक कर में बनात के लिचे हुआ 1500 G चिखन लिया है और इसे इस तरह से हमें उसक्तरा से कब प्कॉब Бटाइट हम उसक्ति एकणिम्न कट्रानी से उसक्ति कॉच्ब सावरा नियुवर किता तर्यार चिखन लेकर नियुवर्कॉ इसे इसमें विद्ट हम लेने मीच्प करेंगेlles वेंट।्ट कीमश ज्यक्ट कर लेंगे मेसे सपासिस जबेंगे सब्सक्राइबों और इसे हमस्टे से भ्रमेट करने के वाद इसे हमें 20-25 मिनट तक लेना है और यहां पर मैंने वाइट गलर की बारीच सिर्या लीह है इस तरह से और यह इसक्यूवर्स लिए हमने कुछ और इसे पानी में डिप करके रखना है थोड़ी देश पहले ही 15-20 मिनट पहले और इसे हम फाइन क्रश कर लेंगे जितना ये क्रश हो सकती है उतनी कर लेना इसे एक दम बारिक कर लेना इस से वियां को हमें होई थी मैंने उतनी कर लिया है कभी हम पर यह चिकन हमारा अच्छे से मैरिने ठोड़ चुका है तो हमारे कबाब को लेना है और इस तरह से हमें स्क्यूवर में डाल देना है तो यह स्क्स्क्यूवर् आपको इज़िल मार्केट में मिल जाएगा फिर उड़न स्टिक्स होती है बढ़ी आसा निस ये मार्किट में वेुशाती ए तो इसOOOOर्स नहीं है तो दूट्पिक्स में और इससी तरह से सारे दाल कर लोंगी और MHा फ्रेंट्स अगर से पुए सब्सक्राइब कोई स्पाइسि चीज या फिर मेर्ची अगरा मिक्स करते हो तो इमाने स्वेभा सब्क्राइब में चुन करेंगे हमें अच्छे से कौट करना है और आपर से नीचे से सारी तरफ से इसे कोट कर लेना है लिवें कि इस तरह इस तरह से थोरा से प्रेस कीजिए ता कि इसमें अच्छ चिपक जाएं और दल ताइम निकल नहीं तो मैं इसे प्रेस करकर अच्छे सेविया लगा रही हूं अ है तक यह निकले तो हमने यहाँ पर एक चिक उस्टिक पर इस सेविय लगा लिया है और सारौप पर हम इस तरह से लगा कर त्यार कर लेंगे और आपको इसके अलावा वाईव सेविय के अलावा एठ से नी 요मारी षीरब्पुर में वाली होती है न वो इस दिमाल कर शकते हो अगर से वाइट से लेके तो जाधा अच्छा होगा चिकन स्टिकक के से लगाने के निकता बट इस तरह जरूर किज़ेगा ताक कर आपके नहीं निकले और यहाँ पर हमारे रिःस ब्लाइब बैग में आप फ्राइब कर लेंगे जिकन सिप्लॉक में आप प्रीष करके अब तरह को जब भी इसे प्राइ करना हो तब ए फ्रीज से निकाल के प्राइ कर सकते हो और यहां पर हम बोर्ट बाज कर लेंगे तो मैं निनसे प्रैम तोची में अच्छे से प्राइख तो यहां पर हमारे चिकन इस्टेवर्चे से गोल्डन ब्राउन हो गए है तो हम इसे एक से देड मिनद तर में इसे तरह करेंगे अ कि मीडियम उपलेंप पर ही इसे ख्राइ किज़ेगा अकर से अपर से ही ख्रिश्पी होगे और अंदर से यह कोट नहीं होगे तबी हम इसे निकाल लेंगे और इसे निकाल कर टीशु पेपर वगिरा पर बिल्कुल भी मत रखिएगा इसका सारा निकल जाएकर टीशु तो यहां पर हमारा बुंबुल सॉस बनके तयार है एक मिनट में हमारी चिकन स्टीक भी तयार हो चुके हैं तो आप इसे एक दफ़ा जरूर ट्राइक जेगा रमजान में यह सभी को बहुत पसंद आएगा और इसे बनाना भी बड़ा आसान है और खाने में तो यह बहुत ही मज़ेदार बनते है हमारी फैमिली में तो यह सभी को बहुत पसंद आया थे बिल्कुल मार्किट स्टाइल बनके त्यार हुए थी चिकन स्टिक्स तो आप एक दफ़ा जरूर कीजेगा और अगर से वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए आगे अपने प्रेंट्स और फैमिली मेंबर्स के साथ जरूर शेर कीजिए मेरे चैनल पर पहली बार आया तो सबस्क्काइब कीजिए पहले कंदाबा दीजिए ताकि मेरे वीडियो सबसे पहले देखने को मिले अगर से आप लोगों कोई और रेसीपी चाहिए तो कमेंट में जरूर बताए इंशाला जरूर दूंगे चलती हो लहाफेज मिलते हूं अपने नेक्स वीडियो के साथ